Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Masters in Ethical Hacking में। तो गाइज़ ये है हमारी क्लास नंबर तीन, जिसमें हम जानने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। आज हम बात करेंगे security threats और उनसे रिलेटेड कुछ ज़रूरी चीज़ें। तो गाइस चैनल पे अगर आप नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको लेटेस्ट और बेहतरीन इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम यानी हर शाम सात बजे लगातार मिलती रहेगी। देन आज का जो मेन टॉपिक है उस पर हम डिस्कस करते हैं। This is our class number third और काफ़ी जैसे कि मैंने बताया था कि थ्योरी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो अभी हमारे बिगिनिंग में थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट चलेंगे, उसके बाद बहुत जल्दी ही प्रैक्टिकल भी हम स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे पहले गाइज़ हम बात कर लेते हैं जो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है आज का, and that is related to security threats and attacks. तो चलिए फुल स्क्रीन कर दिया है मैंने एंड uh, समझ लेते हैं ये क्या चीज़ें हैं। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम बात करेंगे security. Security क्या है? Security मतलब सुरक्षा। तो यहाँ पे दो ज़रूरी चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, थ्रेट एंड अटैक्स। थ्रेट्स क्या चीज़ होती है? थ्रेट्स कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके सिस्टम को या security को नुकसान पहुँचाए। और अटैक क्या होता है? अटैक्स मीन्स होता है attempt to gain unauthorised access, यानी कि बिना मर्जी के किसी भी चीज़ को एक्सेस करना, चलाना। इसे उदाहरण के तौर पे आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए मैंने आपसे बोला हुआ है कि भाई मेरे रूम में नहीं आना और मैंने लॉक कर दिया वो, और आप बाहर से उसे तोड़ने की कोशिश कर रहे हो, this is called attack, unauthorised attack, मतलब बिना मर्जी के। तो जैसे वेबसाइट्स जो होती हैं वो लॉक होती हैं, आप आईडी पासवर्ड देकर लॉक रखते हो उन्हें, और जो थ्रेट एक्टर्स होते हैं वो उस लॉक को तोड़ने की कोशिश करते हैं। तो ये हो गया security थ्रेट एंड अटैक्स। तो यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि जितनी वैल्यूएबल आपकी इंफॉर्मेशन होगी उसके लिए उतनी ही बड़े लेवल पर जो थ्रेट एक्टर्स हैं वो काम करेंगे, यानी उसे चुराने की कोशिशें करेंगे, और उतने ही ज़्यादा अटैक होने के उस पर चांसेस हैं। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं डिजिटल वर्ल्ड की, आपकी website, email ID, social media accounts, उन सभी के बारे में। तो आपको इनकी सुरक्षा बहुत ज़्यादा मायने रखती है। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि जो ये थ्रेट्स हैं वो किस किस तरह के होते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे नेटवर्क थ्रेट्स के बारे में। थ्रेट्स मतलब जो नुकसान पहुंचाते हैं, और नेटवर्क मतलब जहां दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस, चाहे वो कंप्यूटर हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, शेयरिंग प्रिंटर्स हैं, वो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, तो एक नेटवर्क बनता है। तो नेटवर्क थ्रेट्स कौन से होते हैं? नेटवर्क थ्रेट्स उन थ्रेट्स को बोला जाता है जो हमारे नेटवर्क को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो नेटवर्क को नुकसान पहुंचाने वाले थ्रेट्स को ही नेटवर्क थ्रेट्स बोला जाता है। अटैकर का मेन मकसद होता है आपकी जानकारी को चुराना, और इसमें ज़्यादातर लोग जो हैं वो किस तरह के अटैक्स का इस्तेमाल करते हैं, जो कि आपने Ethical Hacking course के दौरान सीखा होगा, जैसे डिनाइल ऑफ सर्विस हो गया, एंड पासवर्ड बेस हो गया, कंप्रोमाइज़ की अटैक हो गया, या फायरवॉल और आईडीज़ हो गए। तो इस तरह के मेथड्स का लोग इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आता है होस्ट थ्रेट्स। होस्ट थ्रेट्स कौन से होते हैं? जो ट्राई करते हैं आपको इंफॉर्मेशन गेन करने का, उन्हें होस्ट थ्रेट्स बोला जाता है। उसके बाद आता है एप्लीकेशन, ऐसे थ्रेट्स जो आपके एप्लीकेशंस को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है, या उनके अंदर कमियों को ढूंढते हैं और उनकी मदद से उनके डेटा कोड्स का भी पता लगा लेते हैं और ज़रूरी जानकारी को चुरा लेते हैं, एप्लीकेशन थ्रेट्स बोला जाता है, ठीक है। तो ये ज़्यादातर रिवर्स इंजीनियरिंग की मदद से या ट्रायल और हिट एंड ट्रायल वाले एरर से भी बड़ी आसानी से हमें मिल जाते हैं। और इम्प्रॉपर इनपुट वैलिडेशन होता है, मतलब अगर किसी भी एप्लीकेशन को सही ढंग से कॉन्फ़िगर नहीं किया गया है तो आप उसे एप्लीकेशन थ्रेट बोल सकते हैं। जनरली इसमें बहुत ज़्यादा कॉमन जो है, जैसे क्रॉस साइट हो गया, क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग हो गया, एसक्यूएल इंजेक्शन हो गया, आइडेंटिटी स्पूफिंग हो गया। ये आगे के जो हमारे वीडियोज़ आएंगे उनमें हम प्रैक्टिकली समझेंगे कि ये किस तरह की चीज़ें होती हैं और कैसे हम इन चीज़ों से बच सकते हैं, how to secure secure from application threats, इन चीज़ों पर भी हम डिस्कस करेंगे। फिर आता है web application threats. Web application मतलब वेब वेबसाइट्स और उससे जुड़ी हुई चीज़ों को नुकसान पहुंचाने वाले जो थ्रेट्स होते हैं उन्हें वेब एप्लीकेशन थ्रेट्स बोला जाता है। इनमें ज़्यादातर आपका buffer overflow, SQL and cross site scripting common है। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। अब अगर हम बात करें अटैक्स की, अटैक्स तो आप समझ ही गए होंगे कि अटैक का मतलब या तो आप कमी ढूंढते हो, किसी भी सिस्टम के अंदर आपने कोई कमी ढूंढ ली तो उसका आप फ़ायदा उठा रहे हो, ठीक है। देन अगर वल्नरेबिलिटी नहीं है तो अनऑथराइज्ड करने की कोशिश कर रहे हो। अटैक्स में भी आपके अलग अलग तरह के होते हैं, जो ऑपरेटिंग सिस्टम पर किए जाते हैं उन्हें ऑपरेटिंग सिस्टम अटैक्स बोलते हैं। इसमें ज़्यादातर वल्नरेबिलिटीज़ इंक्लूड होती हैं, जैसे बग हो गया, बफर ओवरफ्लो हो गया, या फिर अनपैच ऑपरेटिंग सिस्टम्स होता है। देखिए पैच और अनपैच को ना मैं बहुत आसान शब्दों से क्लियर करना चाहूँगा। पैच जैसे आप लोगों ने जनरली देखा होगा कि आपके फ़ोन पर भी टाइम टू टाइम अपडेट्स आते रहते हैं। उसका क्या मतलब होता है? उसका मतलब होता है कि आपके फ़ोन में कोई ना कोई नई चीज़ इम्प्लांट की गई है, या पहले कोई बग थी या वल्नरेबिलिटी थी उसे सॉल्व किया गया है और उसके बदले में पैच भेजा है ताकि उस बग से कोई आपके डिवाइस पे कंट्रोल ना बना सके। अगर आप उसे पैच नहीं करते हो तो उस कंडीशन में वो हो गया अनपैच। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि एंड्रॉयड भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, या फिर विंडोज़ की हम बात करें या लिनक्स की बात करें कि भाई कोई लेटेस्ट वल्नरेबिलिटी पता चली है और आपने अभी तक उसे अपडेट नहीं किया है, तब भी जो थ्रेट एक्टर्स हैं उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। मतलब उसका फ़ायदा उठाने का मतलब ये कि मिसयूज़ करेंगे। तो अनपैच्ड ऑपरेटिंग सिस्टम भी अपने आप में काफ़ी ख़राब हो सकते हैं, तो आपको टाइम टू टाइम पैच और अपडेट करते रहना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बाद आता है मिसकॉन्फ़िगरेशन। कई बार क्या होता है कि आप किसी भी नेटवर्क को, जैसे कि अभी लास्ट टाइम में आपने देखा था कि एडमिन अलग होता है, यूज़र्स अलग होते हैं, गेस्ट अलग होता है, तो अगर किसी ने प्रॉपरली उन्हें कॉन्फ़िगर नहीं किया है या नेटवर्क में जो आईपी एड्रेसेस हमने दिए हैं या सर्विसेज को जो शेयर किया है प्रॉपरली कॉन्फ़िगर नहीं किया है, एक सर्वर पे क्लाइंट्स को सही ढंग से कॉन्फ़िगर नहीं किया है, तो उसे बोला जाता है मिस कॉन्फ़िगरेशन। और इसी का फ़ायदा उठाकर बहुत सारे जो थ्रेट एक्टर्स होते हैं वो आपकी डिवाइसेस पे कंट्रोल बना लेते हैं। तो कॉन्फ़िगरेशन अच्छे से होना चाहिए। एप्लीकेशन लेवल अटैक्स होते हैं, ये बिल्कुल ऑपरेटिंग सिस्टम और वेब ऐप की तरह ही सेम होते हैं और इनमें ज़्यादातर होता है सेंसिटिव डेटा डिस्क्लोजर, यानी कि आप किसी की आपकी गलती की वजह से आपकी एप्लीकेशन या वेबसाइट का जो डेटा है वो डिस्क्लोज हो रहा है। This is called application level attack. Shrink wrap code attacks होते हैं जो ज़्यादातर लाइब्रेरीज़ पर किए जाते हैं, यानी कि किसी भी सॉफ्टवेयर की लाइब्रेरीज़ को टारगेट किया जाता है जो ज़्यादा पुरानी हो गई हों या प्रॉपरली कोई उन्हें मेंटेन ना कर रहा हो। तो मेन मकसद क्या है, लाइब्रेरीज़ और आपके डेटा को चुराना, ठीक है। तो अगर बग फिक्स कर दी जाए या फिर ना की जाए तो shrink wrap code attack हो सकता है कि भाई कोई बग मिली उसे फिक्स नहीं किया गया लाइब्रेरीज़ के अंदर, तो that are called shrink wrap code attacks. अब सवाल आता है कि इसे समझना क्यों ज़रूरी है। गाइज, इसे सिक्योरिटी थ्रेट और अटैक्स को समझना इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहली बात तो आती है रिस्क मैनेजमेंट की, कि अगर आप इन चीज़ों को समझ जाते हो कि भाई किस तरह का थ्रेट है, किस तरह का अटैक है, तो आप उससे निपटने के लिए एक अच्छी प्लानिंग जो है वो कर सकते हैं। जितनी अच्छी आपको जानकारी होगी किसी भी तरह के अटैक की, उतना ही बेटर आप उससे निपटने की तैयारी कर पाएंगे, डिफेंस कर पाएंगे उस चीज़ से। नेक्स्ट आता है इंसिडेंट रेस्पॉन्स। ज़्यादा से ज़्यादा अगर अटैक्स की आपको जानकारी है तो उस टाइम पे आपको किस तरह से रिस्पॉन्सेज देने हैं, कैसे उन चीज़ों से बचना है, तो इसमें आपको मदद मिलेगी। ट्रेनिंग और अवेयरनेस एक बहुत अच्छा टूल हो सकता है कंपनी के एम्प्लॉयज़ को, स्टूडेंट्स को, या जनरली मैं बोलूँ आज की डेट में तो हर किसी को इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। टाइम टू टाइम ट्रेनिंग और अवेयरनेस कैंप्स को ज्वाइन करते रहना चाहिए। और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमारे यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस पे लगातार हम इस तरह की जानकारी आप लोगों को देते रहते हैं। तो ये हुआ हमारा क्लास नंबर थर्ड। तो फिलहाल इस क्लास में इतना ही और आगे हम जानेंगे और भी लेटेस्ट और बेहतरीन टॉपिक्स के बारे में। Thank you friends, good bye.